ये तु धर्म्यामृतमिदं यथोक्तं पर्युपासते श्रद्दधाना मत्परमा भक्तास्ते अतीव मे प्रियाः। नमस्कार मित्रों। मित्रों, ये जो श्लोक है भगवद गीता के बारहवें अध्याय का बीसवां श्लोक है, जिसे हम आज गहराई से समझेंगे। तो आइए सबसे पहले इसके अर्थ को समझते हैं। तो जो श्लोक है वो कहता है, ये तु धर्म्यामृतम इदम, अर्थात जो किंतु धर्म अमृत यहाँ, यथोक्तम पर्युपासते, अर्थात जैसे बोलकर उपासना करते हैं, श्रद्धाना मत परमा, अर्थात श्रद्धा से मुझे परम मानकर, भक्तास्ते अतीव मे प्रिया, अर्थात वे भक्त मुझे अति प्रिय होते हैं। तो श्री कृष्ण ने भगवद गीता के बारहवें अध्याय का समापन किया है यह बताते हुए कि उनके कौन से ऐसे भक्त होते हैं जो कि उन्हें अति प्रिय होते हैं। और वो यहाँ पर कहते हैं कि मेरे वो भक्त जो धर्म का ये जो अमृत है, इसकी बार बार इसकी इसकी इसका वर्णन करते हैं और श्रद्धा के साथ में मुझे परम मान करके मेरी उपासना करते हैं, जो ऐसे जो भक्त होते हैं वह मुझे अति प्रिय होते हैं। तो हमने अभी जो पिछले श्लोक थे उनमें ये तो समझ ही लिया था कि श्री कृष्ण ने बोला कि जो मेरे भक्त ऐसे होते हैं जो कि ये चिंता नहीं करते कि दूसरे क्या कर रहे हैं या दूसरे क्या मेरे बारे में सोचते हैं, जो कि इस संसार के प्रति उदासीन होते हैं, जिनका कि इस संसार में उतना ध्यान नहीं होता, जो केवल अपने स्वधर्म पर ध्यान केंद्रित करते हैं और ये देखते हैं कि मेरे क्या कर्तव्य हैं, ऐसे भक्त जो होते हैं वह मुझे प्रिय होते हैं। तो ये तो श्री कृष्ण पहले बता चुके हैं। तो अब हमने आगे ये भी समझा फिर कि श्री कृष्ण ने बताया कि जो ऐसे भक्त होते हैं जो कि किसी एक दृष्टिकोण में स्वयं को आश्रित नहीं करते, जो कि किसी एक पक्ष से संग नहीं बनाते हैं, जो कि सबके साथ समान रूप से व्यवहार करते हैं, वो मुझे प्रिय होते हैं। तो ये जो यहाँ पे परिभाषा है श्री कृष्ण ने दी, उनका ही चरम यहाँ पे अब श्री कृष्ण बता रहे हैं कि वो भक्त जो कि मेरी उपासना करते रहते हैं, मेरे ही गुण गाते रहते हैं, जो धर्म की बात करते रहते हैं पूरे समय, वह मुझे अति प्रिय होते हैं। तो यहाँ पर जब हम अपना जीवन जीते हैं तो हमने ये समझा कि हम सूचना का यहाँ पर उपभोग करते हैं। हमारी ओर बहुत सारी सूचना होती है जो कि हमें दी जाती है। हम मीडिया का उपभोग करते हैं, हम फ़िल्में देखते हैं, हम समाचार देखते हैं, साथ ही हम अपने मित्रों के साथ में चर्चा करते हैं, बातचीत करते हैं, या जीवन में और भी बहुत से अन्य कार्य होते हैं जो कि हम करते रहते हैं। तो इस प्रकार से जब हम जीवन में ऐसे संलग्न होते हैं तो ये जो सूचना हम ग्रहण कर रहे होते हैं, इसके द्वारा हमारा मन दूषित हो जाता है और हम किसी एक पक्ष तक सीमित हो जाते हैं। और इस एक पक्ष तक सीमित हो जाकर के फिर हम राग और द्वेष में फंस जाते हैं और मित्र और शत्रु बना लेते हैं। और कुछ ऐसी बातें होती हैं जो कि हमें अच्छी लगती हैं, कुछ ऐसी बातें होती हैं जो कि हमें बुरी लगती हैं, और हम जो अच्छी लगती हैं हम उनके साथ में जुड़ना चाहते हैं और जो हमें बुरी लगती हैं उनसे हम दूर भागना चाहते हैं। तो इस प्रकार से हम संघ बना लेते हैं। तो ये जो कार्य हम करते हैं, ये कार्य वास्तव में हमें ईश्वर से दूर ले जाता है और हम वास्तव में इस संसार में ही फंस जाते हैं, इस संसार के बंधनों में फंस जाते हैं, भ्रमित हो जाते हैं, हमारा जो दृष्टिकोण होता है वह दूषित हो जाता है और हम सत्य को ठीक प्रकार से देख नहीं पाते। तो यदि हम इन सब गतिविधियों में संलग्न ना हों और केवल श्री कृष्ण का गुणगान करते रहें, उन्हीं में स्थित रहें, तो ये जो समस्याएं हम अपने जीवन में अनुभव करते हैं, ये समस्याएं हमें आएंगी नहीं। तो ये जो बात है ये हम समझ नहीं पाते हैं, अधिकांश लोग इस बात को समझ नहीं पाते क्योंकि वह भ्रम में इतने अधिक फंस गए हैं, इतने अधिक मोह में फंस गए हैं, हर किसी से जुड़ गए हैं वो कि वो छोड़ नहीं सकते। ये बिल्कुल ऐसा हो गया कि कोई गर्म तपेली है जिसको कि आपने पकड़ लिया हाथ में और अब आप छोड़ नहीं रहे हैं उसको, छोड़ ही नहीं सकते हैं आप। क्यों? क्योंकि आपको वही जो है वो अच्छा लगने लगा है और वही आपको दुख दे रहा है। तो इस प्रकार की वास्तव में स्थिति हमारे साथ में हो जाती है जब हम इस संसार में जुड़ने लगते हैं, संलग्न करने लगते हैं, इसके साथ में फिल्में देखने लगते हैं, ऐसी ही कुछ भी मूर्खता भरी फिल्में देखने लगे हैं हम, लोगों से ऐसी मूर्खता भरी बातें करने लगे हैं, या किसी से भी हम दोस्ती कर लें, किसी भी प्रकार के व्यक्ति से दोस्ती कर लें हम, या यदि हम हाट में जाते हैं तो सब प्रकार के वहाँ जो उत्पाद हमें दिखाए जा रहे हैं उनको हम उन पर हम ध्यान देने लगे। तो यदि हम इस प्रकार से इन सब वस्तुओं में ध्यान देने लगते हैं ना, तो होता यही है कि हम भ्रमित हो जाते हैं और ये संसार हमें पकड़ लेता है, बिल्कुल भालू की तरह पकड़ लेता है कि जैसे भालू है वो सुंदर दिखा उसकी ओर गए और भालू ने पकड़ लिया हमको। तो इन सब से दूर रहना, इन इस संग से वर्जित रहना ही हमें मुक्ति प्रदान कर सकता है। और वो संग से वर्जित स्वयं को कर पाना केवल तभी संभव है जब हम अपना संग केवल ईश्वर के साथ में करें। तो इसलिए वो जो भक्त होते हैं जो कि केवल प्रभु के गुणगान गाते रहते हैं, जो कि उनके ही आ, उनके ही बारे में चर्चा करते हैं, केवल उन्हीं के साथ में जुड़े रहते हैं, लोगों से भी ऐसों से ही मित्रता करते हैं जो कि भक्त होते हैं ऐसे, वही ऐसा व्यक्ति होता है जो कि इन इस प्रकार के संघों से दूर निकल पाए। तो इसलिए बहुत ही हमें सतर्क रहना चाहिए इस संसार में कि हम किस किस का उपभोग कर रहे हैं और किसका उपभोग हम नहीं कर रहे हैं। जो व्यक्ति केवल ईश्वर के अमृत का रसपान करता है, केवल उसी अमृत को लेकर के उसी के बारे में जुड़ा रहता है, जो कि मित्रता तो केवल उन्हीं से करता है, यानी जो सबके साथ में व्यवहार तो समान ही करता है सबके साथ में, किंतु जो जुड़ाव केवल उनके साथ में ही करता है जो कि इस भक्ति में ही लगे हुए हैं और जो पूरे समय ईश्वर का ही गुणगान करता रहता है, केवल वह ही ऐसा व्यक्ति होता है जो कि संसार के इन सभी विकर्षणों से दूर निकल सके और केवल ईश्वर पर अपना ध्यान केंद्रित कर सके। ऐसा जो व्यक्ति होगा वह फिर ईश्वर को अति प्रिय होता चला जाएगा और ईश्वर फिर ज्ञान का द्वार ऐसे के लिए खोल देंगे। तो हम सबको भी यही प्रयास करना चाहिए जीवन में। ऐसा नहीं है कि आपने कोई भी फिल्म देख ली, बस फिल्म कोई भी आ रही है बैठ बैठ के देखे जा रहे हैं बस सारी सारी है। ऐसा नहीं कि किसी के साथ भी दोस्ती कर ली, कोई भी व्यक्ति कितना भी भ्रमित हो, कोई भी कितना भी फंसा हुआ हो माया में, और किसी के साथ भी दोस्ती कर ली या किसी भी उत्पाद को खरीद लिया, किसी भी बाज़ार गए, बाज़ार से कुछ भी उठा के ले आए साथ में अपने, जो भी अच्छा लगा, जो भी सुंदर दिखा उसे उठा के ले आए। तो ऐसा नहीं करना है, केवल ईश्वर के साथ में जुड़ाव करना है, केवल ईश्वर के बारे में सोचना है, केवल ईश्वर का ही गुणगान करना है। जो व्यक्ति ऐसा करेगा केवल वह ही है जो कि ईश्वर के साथ जुड़ पाएगा, अन्यथा तो इस संसार में फंसता चला जाएगा व्यक्ति और बस फिर इस संसार में भ्रमित हो जाएगा। तो वो बात यहाँ पे थी जो कि श्री कृष्ण बता रहे हैं। आशा करता हूँ कि मैंने इस श्लोक को आपको अच्छे से समझा दिया होगा और आशा करता हूँ कि मैंने इस पूरे अध्याय को आपको अच्छे से समझा दिया होगा। यहाँ पर बारहवां अध्याय समाप्त होता है। अब अगले वीडियो में मैं आपको बारहवें अध्याय का सार प्रस्तुत करूँगा। चलिए इसी के साथ इस वीडियो को हम यहीं पे समाप्त करते हैं। नमस्ते।